Welcome to HM Classes. HM Classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम कवर कर रहे हैं RPSC ASSISTANT PROFESSOR 2020 BUSINESS ADMINISTRATION RESULT NEWS UPDATE है एज ऑन 11/9/2023। जैसा कि आप जानते हैं कि आरपीएससी की तरफ से रिज़ल्ट तैयार है, केवल जो हाई कोर्ट में जो केसेस लगे हुए हैं उसके कारण ये रिज़ल्ट अटका हुआ है। जयपुर से तो काफ़ी आगे बढ़ चुका था केस और रिज़ल्ट आ भी जाता, लेकिन जो मेन प्रॉब्लम हो रही है वो जोधपुर हाई कोर्ट की तरफ से हो रही है, यानी जोधपुर हाई कोर्ट में ही ये केस अटक गया है। तो आज सुनवाई हुई है और अब तक क्या हुआ है वो हम डिटेल में बात करेंगे। चलिए हम आगे बढ़ें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन। आज की जो ऑर्डर की कॉपी है वो भी मैं हम टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दूंगा। अगर आपको उस उसको डिटेल में रीड करना है तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप वो उसे रीड कर सकते हैं। पहले हम आ जाते हैं केस की तरफ। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि आज के जो डिसीजन है उससे पहले की अगर हम बात करें, 17 अगस्त को जो हियरिंग हुई थी उस हियरिंग में एमबीए वालों की तरफ से आ, जो कि कॉलेज डिपार्टमेंट ने क्या है कि आप देखिए यहाँ पे 16 अगस्त को रिप्लाई फाइल किया था एमबीए वालों को। फिर 17 अगस्त को हियरिंग थी। 17 अगस्त में जो ऑर्डर था वो उसमें एमबीए वालों ने आ, इसका यानी रिप्लाई का रिजॉइंडर फाइल करने के लिए समय मांग लिया था और जो समय दिया गया था वो ऑर्डर में ही लिखा हुआ था कि 6 नवंबर को है, सॉरी 6 सितंबर को है, 6 9 6 सितंबर को है। लेकिन 6 सितंबर को ये केस लिस्टेड नहीं हुआ, जिसके कारण आज के दिन यानी 11 सितंबर को ये केस लिस्टेड हुआ था। और जो उसकी जो कॉपी है वो आप देखिए यहाँ पर है, ये आज के दिन की है और ये 11/9/2023 यानी 11 सितंबर। अब देखिए आप इसमें आ, जो इसमें 4 पॉइंट्स दिए हैं। पहली अगर शॉर्ट में बात करूं तो नेक्स्ट डेट है 20 सितंबर की। अब ये 20 सितंबर के पीछे क्या रीज़न रहे, तो एमकॉम की तरफ से भी कुछ कैंडिडेट गए थे जिन्होंने इस केस को अर्जेंट बताते हुए रिक्वेस्ट की ऑर्डर के लिए। इसमें एक पॉइंट ये भी है और दूसरा ये भी है कि एमबीए वालों की तरफ से मतलब जो कॉलेज डिपार्टमेंट ने रिप्लाई फाइल किया था, अब उसको भी रिप्लाई करने के लिए यानी एमबीए की तरफ से रिजॉइंडर फाइल करने के लिए उन्होंने फिर से समय मांग लिया।
एक बार पहले समय मांगा था, फिर से समय मांगा गया कि रिजॉइंडर हमें फाइल करना है। रिजॉइंडर का मतलब यहाँ पे कॉलेज डिपार्टमेंट ने जो रिप्लाई फाइल किया था, अब उसके रिप्लाई का आंसर रिजॉइंडर से मतलब है। अब उसका आंसर करने के लिए, रिप्लाई फाइल करने के लिए उन्होंने फिर से समय मांग लिया। तो कुल मिलाकर अब समय मांगा ही जाता है तो एटलीस्ट दो बार तो समय मिल ही जाता है। एक बार पहले इनको समय मिल गया था एमबी वालों को, और इस बार फिर से इनको समय मिल गया है। लेकिन इसमें बता दिया गया है कि अब जो नेक्स्ट डेट है वो 20 सितंबर है, समय कम दिया गया है। अब इस सेम चीज़ से रिलेटेड इनको लास्ट टाइम ये समय दिया गया है। इस केस इसमें साफ लिखा हुआ है, in view thereof rejoinder if any be filed by the next date, no further opportunity shall be granted for the said purpose. अब जो कॉलेज डिपार्टमेंट ने आ, फाइल किया है रिप्लाई, उस रिप्लाई पे अगर वो कुछ ऑब्जेक्शन उठाना है उन्हें या कुछ कुछ कहना है तो अब ये लास्ट टाइम समय दिया गया है तो वो कुछ कह सकते हैं, कुछ फाइल कर सकते हैं। अगर वो नहीं करते हैं तो केस आगे बढ़ सकता है। और अब जो डेट है वो 20 सितंबर की है। अब 20 सितंबर को देखते हैं क्या हो रहा है। ये जोधपुर हाई कोर्ट का है। अब यहाँ से अगर कुछ क्लियर हो पाता है तो उसके बाद जयपुर में भी ये सेम ऑर्डर कॉपी हो जाएगा। तो कह सकते हैं कि रिज़ल्ट कब आएगा इसका तो पक्का आंसर है नहीं, फुल प्रूफ आंसर है नहीं उसका। तो ये जो केसेस के जो अपडेट थे वो मैं आपको बता रहा हूँ। अब 20 सितंबर को देखते हैं और क्या होता है। यहाँ 20 सितंबर है तो इसको लिस्ट होने में थोड़ा और समय लग जाता है, तो कुछ डेट और बढ़ सकती है। अब आने वाले समय में देखते हैं वो रिजॉइंडर में क्या फाइल करते हैं और क्या डिसीजन रहता है। ये सारे केसेस कंप्लीट होंगे उसके बाद ही रिज़ल्ट आ पाएगी। तो ये पूरा जो ऑर्डर है वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर देता हूँ। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। Keep watching our channel. Thank you for watching our channel.